Hello and welcome guys, स्वागत है आपका FANTASY DECENT CHALLENGER में। तो आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे by जो Assam PREMIER CLUB T20 CHAMPIONSHIP की, जो कि मैच होने वाले हैं यहाँ से CTC VS TCC Tengapara CC के बीच में। तो चलिए दोनों ही टीम के प्लेयर पर एक बार नजर कर लेते हैं कि कौन से प्लेयर को हम लोग यहाँ से स्मॉल लीग में लेके जा सकते हैं, कौन से प्लेयर को हम लोग यहाँ से ग्रैंड लीग में लेके जा सकते हैं, प्लस कौन सा प्लेयर हमारे लिए कैप्टनशिप और वाइस कैप्टनशिप के लिए बेस्ट चॉइस रहेगा, उसके बारे में बात कर लेंगे। PITCH REPORT देख लेते हैं एक बार, लास्ट में हमारी फैंटासी टीम देख लेते हैं बार कौन से प्लेयर को हमें लेके जाना है, कौन से प्लेयर को हम लोग यहाँ से अवॉइड करके जा सकते हैं। सारी डिटेल्स इसी वीडियो में कवर करेंगे। तो चलिए फिर बिना किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो बात करें इस मैच की, इससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि यूट्यूब चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि ये पूरी टूर्नामेंट इधर कवर की जाएगी। इसके साथ साथ रिचेलू टी ट्वेंटी, यहाँ से मलेशिया टी ट्वेंटी और यहाँ से ओमान डी टेन, ये सारे मैचेस इसी यूट्यूब चैनल पर कवर किए जाएंगे। तो यूट्यूब को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और मेरी फाइनल टीम के लिए, मेरी final small league small league team के लिए आप टेलीग्राम से जुड़ सकते हो। मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में ऑलरेडी लिंक अटैच कर दिया है। इनकेस अगर लिंक वर्क ना करे टेलीग्राम में जाकर सर्च करिएगा FANTASY DECENT CHALLENGER, या फिर आप सर्च कर सकते हो at the rate F D C twenty seven और आपको सीधा हमारा चैनल मिल जाएगा। सिंपल उसे ज्वाइन कर लेना, क्योंकि फाइनल अपडेट और मेरी स्मॉल लीग की टीम आपको वहीं पर मिलने वाली है। तो बात करें इस मैच की, तो यह मैच सुबह में नौ बजे अमीगांव क्रिकेट ग्राउंड गुवाहाटी असम में खेला जाएगा। पिच रिपोर्ट की बात करें तो वैसे तो बैटिंग फ्रेंडली पिच है, लेकिन कभी कभी टीम भी यहाँ से कॉलप्स करवा जाती है। फिर भी एवरेज स्कोर की बात करें तो एक सौ चालीस रन के आसपास स्कोर बन सकता है। चौबीस मैचेस खेले गए, जिसमें से चौदह बार पहले बैटिंग करने वाली टीम ने जीती है। तो यहाँ से ज़्यादातर आपको पहले बैटिंग करते हुए टीम को एडवांटेज दिखेगा। तो यहाँ से जो भी टीम टॉस जीतेगी पहले बैटिंग करना पसंद कर सकती है। तो यहाँ से एडवांटेज पहले बैटिंग करने वाले को ज़्यादा रहने वाला है। तो बात करते हैं यहाँ से टीम सिटी क्रिकेट क्लब की, तो तीन मैच खेली, तीनों ही मैच वो जीत के आ रही है। ज़बरदस्त टीम टीम है और इस पूरी टूर्नामेंट की सबसे मजबूत टीम है यहाँ से सिटी क्रिकेट क्लब। तो यहाँ से अंशुमन कटोनी लास्ट मैच के अंदर ओपनिंग किया था, इससे पहले काफ़ी नीचे बैटिंग किए थे। तो ये बंदा कभी भी आपको ऊपर नीचे बैटिंग करता हुआ नजर आ सकता है। इसमें कैसा है ना कि यार बैटिंग ऑर्डर तो डेली उनका बदलता रहता है, यानी कि ऊपर नीचे बैटिंग ऑर्डर होता रहता है। कभी कभी कोई ओपनिंग करवा लेती है। अंशुमान कटोनी लास्ट मैच में I think शायद आठवें नंबर पर मेंशन थे, और अभी की बात करूँ तो अगले मैच के अंदर वो ओपनिंग कर लिए। तो यहाँ से कोई भी अभी देखो, अभी एक ओपनर है यहाँ से रोहन हजारिका। तो रोहन हजारिका ने पहली मैच के अंदर शायद ओपनिंग की, तो दूसरे मैच के अंदर छठे नंबर पर बैटिंग की। तो ऐसा ही कुछ हो सकता है, ऊपर नीचे बैटिंग ऑर्डर हो सकता है। लेकिन लास्ट मैच की बात करें तो अंशुमान कटोनी ने ओपनिंग किया था, इसके साथ साथ राहुल हजारिका। तो अंशुमान कटोरी का तो थोड़ा सा यहाँ से रिस्की हो सकता है, लेकिन राहुल हजारिका ने लास्ट मैच के अंदर सेंचुरी जड़ दी। तो इनके बारे में मैंने पहले ही बोला हुआ था, छत्तीस सड़तीस के करीबन उनके एवरेज है और ये बंदा कभी भी आपको बड़ा स्कोर करता हुआ नजर आ आ जाएगा। एवरेज की बात छोड़िए, यहाँ से उनका अनुभव देखिए, सिक्सटी नाइन मैचेस का अनुभव है, दो हज़ार तीन सौ पंद्रह रन कर चुके हैं ऑलरेडी टी टेन के टी ट्वेंटी के अंदर। तो काफ़ी अनुभवी प्लेयर है, हम लोग एज ए प्लेयर इनको लेके जाएंगे। वन कैप्टनशिप और वाइस कैप्टनशिप के लिए भी अच्छी चॉइस हो सकते हैं। ऐसे राहुल हजारिका, इनको जरूर ट्राई कर सकते हो। शिवशंकर रॉय हर एक मैच के अंदर बैटिंग से अच्छा परफॉर्मेंस दे रहे और साथ में ओवर्स भी पूरी कर रहे हैं। पहली दोनों मैच के अंदर विकेट मिली, लास्ट मैच के अंदर उनको विकेट नहीं मिली, लेकिन बैटिंग से उनचालीस रन किए। तो हर एक मैच के अंदर बैटिंग से और बॉलिंग से दोनों से एडवांटेज दे सकता है। एक बार फिर से हमारे लिए कैप्टनशिप और वाइस कैप्टनशिप के लिए एक अच्छी चॉइस बन सकते हैं शिवशंकर रॉय, तो एज ए प्लेयर जरूर ट्राई करिएगा। रोमारियो शर्मा थोड़े से रिस्क करेंगे तो ग्रैंड लीग वगैरह में ट्राई करो तो बेहतर है। प्राइवेट जजेज वेरी इंपॉर्टेंट पिक है, दो मैच के लिए दोनों ही मैच के अंदर विकेट निकाले हुए हैं। तो यहाँ से हर एक मैच के अंदर बैटिंग से भी अच्छा परफॉर्मेंस दे सकते हैं, लेकिन लास्ट मैच के अंदर भी आउट हो गए पाँच रन पे और वैसे भी अभी तक परफॉर्मेंस इतना कुछ खास दिया नहीं, लेकिन बैटिंग से भी कभी भी आपको बड़ा स्कोर करता हुआ नजर आ सकता है। लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स है, कभी भी एक दो विकेट एक साथ में चटकाता हुआ नजर आ सकता है। तो परवेज अजीत अच्छी चॉइस है, इनको जरूर ट्राई करेगा। रोहन हजारिका कभी ऊपर भी खेल सकते हैं, तीस के करीबन उनकी एवरेज है, तो लास्ट मैच के अंदर छः नंबर पर जरूर बैटिंग की, लेकिन अगली मैच के अंदर ऊपर भी खेल सकते हैं। तो यहाँ से इनको भी थोड़ा सा रिस्की तौर पर आप खेलो तभी उनको ट्राई कर सकते हो, यानी कि ग्रैंड ग्रैंड लीग वगैरह खेलो या चार पाँच मेंबर वाली लीग खेलो तभी उनको ट्राई कर सकते हो। बाकी तेज बहादुर सिंह तो सॉरी तेजविंदर सिंह हमारे लिए वेरी इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। हर एक मैच के अंदर बंदा एक आधी विकेट निकाल रहा है, तो एज ए प्लेयर हमारे लिए वेरी इंपॉर्टेंट है। बात करते हैं ऐसे अभिजोत सिंह सिद्धू की, तो ये सिद्धू हमारे लिए वेरी इंपॉर्टेंट रहेगा। कैप्टनशिप और वाइस कैप्टनशिप के लिए भी एक अच्छी चॉइस है। यहाँ से एज ए प्लेयर हम लोग लेके जाएंगे वन कैप्टनशिप और वाइस कैप्टनशिप के लिए अच्छी चॉइस है। अट्ठारह मैचेस के अंदर बत्तीस विकेट और यहाँ से अभी देखिए तीन मैच के अंदर आठ विकेट ऑलरेडी निकाल चुके हैं। लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स है और मैं पहले बता रहा हूँ, इस टूर्नामेंट की बात हुई इससे पहले मैं बता रहा था कि एक राउंड जो है यहाँ से लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स को काफ़ी सारा मदद मिल रहा है यहाँ से, तो हमारे लिए वेरी इंपॉर्टेंट पिक रहेगा अभी अभिजोत सिंह सिद्धू, इनको हम लेके जाएंगे। Hirak Jyoti Chaudhary right handed batting करवाएंगे, right arm leg break bowling करवाएंगे, हर एक मैच के अंदर विकेट भी निकालेंगे, तो हमारे लिए इंपॉर्टेंट पिक है। तो ये दोनों ही बॉलर्स को हम आ, किसी भी कोस्ट पर इन दोनों को हम छोड़ नहीं सकते, तो ये दोनों हमारे लिए वेरी इंपॉर्टेंट है। यहाँ से ओपी मोहंता भी पिछली दोनों ही मैच से ताबड़तोड़ विकेट्स निकाल रहे हैं, तो हमारे लिए इंपॉर्टेंट पिक बन सकते हैं यहाँ से महंता, तो महंता को भी ट्राई कर सकते हो। अभी देखिए लीजिए तमुली पहली दो मैच के अंदर थोड़े से ऊपर खेले, लास्ट मैच के अंदर उनका नाम ग्यारहवें नंबर पर मेंशन है, पर I think कि शायद सातवें नंबर पर भी बैटिंग कर सकते थे यहाँ से तमुली, तो इंपॉर्टेंट पिक है, लेकिन यार बैटिंग नहीं आएगी तो फिर इनसे कोई एक्सेप्टेशन नहीं रख सकते। तो देख लेते हैं अगर कोई अच्छी चॉइस नाम ले तभी ट्राई करेंगे। बाकी प्लेयर्स तो काफ़ी अच्छा है यहाँ से ऋषिकेश तमुली कभी भी आपको पचास साठ रन भी मार सकता है। स्टार्टिंग ओवर्स की बात करते हैं ऐसे ओपी महंता और यहाँ से तेजविंदर दोनों ओपनिंग करेंगे स्टार्टिंग ओवर्स की, और यहाँ से डेथ ओवर्स की बात करें तो ओपी महंता और यहाँ से सिद्धू दोनों डेथ ओवर्स में गेंदबाजी करेंगे। तो यहाँ से ओपी महंता आपको स्टार्टिंग में और डेथ में दोनों में दिखेंगे। बाकी सिद्धू तो इंपॉर्टेंट है। इवन बेंच की बात करें तो बेंच से अगर कोई भी खेलेगा तो इनके स्टेट्स आपको टेलीग्राम में जरूर प्रोवाइड करवा दूंगा, लेकिन इंपॉर्टेंट कौन रहेगा? इंपॉर्टेंट यहाँ से मयूख हजारिका और यहाँ से सोहेल रहमान दोनों इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। अगर बेंच से खेलते हैं तो दोनों को लेके जा सकते हो। तो आइए चलिए बात करते हैं यहाँ से टीम टेंगापारा सीसी के, तो तीन मैच के लिए दो मैच जीती है, एक मैच वो हार के आ रहे हैं। रोहित सेन जो कि ओपनिंग करवा रहे हैं, दोनों ही मैच के अंदर इतना कुछ खास परफॉर्मेंस दिया नहीं, पहले मैच के अंदर पंद्रह किए, दूसरे मैच के अंदर जीरो रन किए। तो ओके ओके पिक है, अगर कोई अच्छी चॉइस ना मिले तभी ट्राई करेगा। बाकी मोइना बसपस वेरी इंपॉर्टेंट पिक करेंगे, वन कैप्टनशिप और वाइस कैप्टनशिप के लिए एक अच्छी चॉइस बन सकती है। पहली मैच के अंदर चार विकेट निकाल लिए थे और दूसरे मैच के अंदर सिर्फ दो ओवर्स की गेंदबाजी की थी, तो ऐसे रेगुलर बेसिस पर ओवर्स पूरी करवा सकते हैं, विकेट लेने के चांसेस रहता है। राजा मलिक तो आज इनको कोई भी लेके नहीं जा रहा था, लेकिन हमारी टीम में वो शामिल थे। 44 रन की एक अच्छी पारी खेली, तीन ओवर की गेंदबाजी भी की, लेकिन विकेट नहीं मिला। तो अगली बार वो बॉलिंग से भी अच्छा परफॉर्मेंस दे सकते हैं। राइट आर्म फास्ट गेंदबाजी करवा लेते हैं, या से डेथ ओवर्स में भी गेंदबाजी कर सकते हैं। इक्कीस मैच के अंदर उनचालीस विकेट है, कभी भी आपको विकेट निकालेंगे तो यहाँ से दो तीन विकेट के साथ में लेते हुए नजर आ सकते हैं। Mansoor Ali very important pick रहेंगे। विकेट कीपिंग सेक्शन से मंसूर अली अच्छी चॉइस रहने वाले, तो इनको तो हम लेके जाएंगे। और असीम दास की बात करो तो लास्ट मैच के अंदर तीन ओवर्स की गेंदबाजी की थी, विकेट नहीं मिला तो बैटिंग से एक रन किया था। वैसे ओवरऑल रिकॉर्ड्स सड़तीस थर्टी सेवन की उनकी एवरेज है, दस मैच के अंदर एक सौ छियासी रन किए हुए, दस विकेट भी निकाले। तो ये आपको बैटिंग से बॉलिंग से दोनों से एडवांटेज दे सकता है। तो इस बंदे को आप थोड़ा सा ध्यान में रख के चलिएगा। राइट आर्म फास्ट गेंदबाजी करवा लेता है और यहाँ से कभी भी आपको बंडल्स में विकल्प निकाल के दे सकता है। तो ये थोड़ा आपका डिफरेंशियल चॉइस चॉइस रहेगा। ग्रांड लीग वगैरह में इसको जरूर ट्राई कर सकते हो। सायन बनर्जी ओवरऑल रिकॉर्ड तो नहीं मिले, लेकिन परफॉर्मेंस उनका तीनों ही मैचेस में जबरदस्त रहा है। पहली मैच के अंदर दो विकेट निकाले, दूसरे मैच के अंदर एक विकेट निकाले, तीसरे मैच के अंदर ओवर सिर्फ एक ओवर्स की गेंदबाजी की, लेकिन बैटिंग से तेरह रन का स्कोर किया। तो एज ए प्लेयर अच्छी चॉइस बन सकते हैं सायन बनर्जी, तो इनको ट्राई कर सकते हो। बाकी सुजीत नंदी को लेने का कोई मतलब मतलब बनता नहीं है। यहाँ से उत्तम बर्फोस इंपॉर्टेंट पिक रहेंगे, हर एक मैच के अंदर लगभग पूरी ओवर्स करवा रहे हैं और वैसे भी बाईस मैच के अंदर चौंतीस विकेट निकाल चुके हैं, राइट आर्म मीडियम फास्ट गेंदबाजी करवा लेते हैं, अच्छी पिक हो सकते हैं। सम्राट विश्वास ने आज मैच आज पाँच विकेट निकाल लिए, लेकिन कंसिस्टेंसी से ओवर्स नहीं की। पहली मैच के अंदर तीन ओवर्स की, दूसरे मैच के अंदर ओवर्स नहीं की और लास्ट मैच के अंदर चार ओवर्स की पूरी गेंदबाजी करते हुए पांच विकेट निकाल लिए। ओवरऑल रिकॉर्ड देख सकते हो, पच्चीस मैच के अंदर इक्यावन विकेट है। तो इनके बारे में मैंने पहले ही बताया हुआ है। मैं शायद एक दो बार तो इनको कैप्टन या वाइस कैप्टनशिप भी बना चुका हूँ, लेकिन यहाँ से आज की मैच की बात करूँ तो आज उन्होंने ज़बरदस्त परफॉर्मेंस दे दिया था, पाँच विकेट निकाले थे। तो ये बंदा अगली मैच के अंदर भी पूरी ओवर्स करता हुआ नजर आ सकते हैं। और आप देख सकते हो एक बार फिर से यहाँ से लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स, तो यहाँ से जो भी लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स गेंदबाजी करवा लेते हैं ना, यहाँ से अच्छा खासा परफॉर्मेंस दे रहे हैं। बाकी शुभम दास की बात करो तो हर एक मैच के अंदर लगभग पूरी ओवर्स करवाता हुआ नजर आएगा और विकेट भी अच्छी खासी निकाल सकता है। तो इनको आप ट्राई करिएगा। सत्रह मैच के अंदर बाईस विकेट निकल चुके हैं, अच्छा अनुभव है और इनको ट्राई जरूर कर सकते हो। प्रेम चौहान ने लास्ट मैच के अंदर ओवर्स नहीं की, वैसे पहली दोनों ही मैच के अंदर विकेट निकाले थे, लेकिन अगर कोई अच्छी चॉइस ना मिले तो यहाँ से चौहान को भी जरूर ट्राई करेंगे। स्टार्टिंग ओवर्स की बात करो तो यहाँ से उत्तम बर्फोस और यहाँ से आर मलिक, तो ओवर्स में से यहाँ से ओपनिंग करेंगे। बाकी डेथ ओवर्स की बात करें तो एस विश्वास यानी कि सम्राट विश्वास और यहाँ से शुभम दास, दोनों आपको डेथ ओवर्स में गेंदबाजी करते हुए नजर आएंगे। बेंच की बात करें तो यहाँ से शुभांकर घोष हो गए, अर्नब नाथ सरकार और राहुल तलुकदार, तो इनमें से कोई भी खेलेगा तो इनके स्टेट्स आपको टेलीग्राम में प्रोवाइड करवा दूंगा। तो बेंच से अच्छा ऐसा कोई प्लेयर्स नहीं है जो कि एकदम इंपॉर्टेंट लगे हमको, बाकी जो भी खेलेगा इनके स्टेट्स आपको टेलीग्राम में प्रोवाइड करवा दूंगा। तो आइए चलिए देख लेते हैं हमारी फैंटासी टीम कौन सी रहने वाले, कौन से प्लेयर को लेके जाना है, कौन से प्लेयर को हम लोग ऐसा अवॉइड करके जा सकते हैं। तो विकेट कीपिंग में से मैं यहाँ से मंसूर अली के साथ जा रहा हूँ, बाकी तमोली वगैरह को ट्राई करना हो तो कर सकते हो। बैटिंग ऑर्डर की बात करूँ तो यहाँ से पर, पी अजीज, यहाँ से रोहन हजारिका, ये देख लेना एक बार, राहुल हजारिका, सॉरी रोहन हजारिका नहीं है, राहुल हजारिका है। रोहन हजारिका को भी आप रिस्की तौर पर ले सकते हो, बाकी राहुल राहुल हजारिका इंपॉर्टेंट रहेंगे। यहाँ से मोइना बर्सफोर को मैंने लिया हुआ है, बाकी सारे ऑप्शंस मैंने आपको बता दिए कौन से प्लेयर को ले सकते हो। ऑलराउंडर सेक्शन में यहाँ से तेजविंदर सिंह, यहाँ से एस रॉय, एस विश्वास और आर मलिक को मैंने लिया हुआ है। बाकी बैनर्जी भी एक अच्छी चॉइस है, इनको ट्राई कर सकते हो। और बाकी ऑप्शंस मैंने बता दिया आपको। बॉलिंग सेक्शन में से सिद्धू है, यहाँ से ज्योति चौधरी, एच के चौधरी और यहाँ से ओपी महंता को मैंने लिया हुआ है। ओपी महंता की जगह पर आप यहाँ से एस दास को भी ट्राई कर सकते हो, ये भी अच्छे बॉलर्स हैं। यहाँ से पी चौहान, ये भी अच्छी अच्छी चॉइस हो सकता है। तो इनमें से किसी को भी ट्राई करना हो तो कर सकते हो। बाकी मेरे कैप्टन यहाँ से रहेंगे अभी सिद्धू हमारे कैप्टन रहेंगे और वाइस कैप्टनशिप यहाँ से एस रॉय को दी हुई है। लेकिन याद रहिए ये डेमो टीम है, फाइनल टीम आपको मिलेगी टेलीग्राम में फाइनल लाइन के बाद, तो टेलीग्राम से जुड़ना बिल्कुल मत भूलिएगा। नीचे डिस्क्रिप्शन में ऑलरेडी मैंने लिंक अटैच करके दे दिया, इनकेस अगर लिंक वर्क ना करे टेलीग्राम में जाकर सर्च करिएगा FANTASY DECENT CHALLENGER, या फिर आप सर्च कर सकते हो at the rate F D C twenty seven और आपको सीधा हमारा चैनल मिल जाएगा, सिंपली उसे ज्वाइन कर लेना। यहाँ अगर वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक और शेयर कर सकते हो। बाकी यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलेगा, क्योंकि आगे आने वाले और अच्छे मैचेस के वीडियो आपको इसी यूट्यूब चैनल पर मिलने वाले हैं। तो मिलते हैं हम लोग अगले वीडियो में एक नए सरप्राइज वीडियो के साथ। तब तक आप पूरा वीडियो देखते रहो, अच्छा एनालिसिस करते रहो, अच्छी टीम बनाते रहो, अच्छी विनिंग करते रहो। बाय, धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।